ये प्रेस वार्ता एक अहम बिंदु पे की जा रही है। जैसा सभी न्यूज चैनल्स में दिखाया जा रहा है, पश्चिम बंगाल में जो ईडी के अफसर गए थे जांच करने, उन पर जानलेवा हमला टीएमसी के गुंडों ने, और जो बताया जा रहा है कि रोहिंग्या अवैध घुसपैठिए इन्होंने किया है। ये शर्मनाक तो है ही कि बंगाल ममता बनर्जी के नाक के नीचे जंगल राज का पर्याय बन चुका है, लेकिन ये चिंताजनक भी है किस तरह से कानून व्यवस्था ध्वस्त है, ममता बनर्जी मस्त है। कानून व्यवस्था ध्वस्त है, ममता बनर्जी मस्त है। ये इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि जब एक मुख्यमंत्री संविधान की शपथ लेता है तो वो ये शपथ लेता है कि मैं संविधान का पालन करके संविधान की रक्षा करूंगा। ममता बनर्जी ने भी भारत के संविधान की ही शपथ ली है, और जब कानून का पालन करते हुए जो घोटाले पश्चिम बंगाल में हुए हैं, जिनको रोकने का दायित्व ममता बनर्जी का था, उसकी जांच करने के लिए ईडी के अधिकारी जाते हैं तो उन पे जानलेवा हमला होता है। और बताया जा रहा है कि 2 से 3 ईडी के अधिकारी हैं जो चोटिल हैं, जिनको गंभीर चोटें लगी हैं और अस्पताल गए। ममता बनर्जी का एक इतिहास रहा है और तथ्यों के आधार पर मैं आपको बताता हूं। याद करिए, 2 मई 2021 पश्चिम बंगाल के विधानसभा चुनाव के परिणाम आ रहे थे। ऐसी हिंसा हुई, हत्याएं हुई, बलात्कार हुए, घर जलाए गए, क्योंकि जितने गुंडे हैं उनको यह बात पता है कि हमें डरने की आवश्यकता नहीं है, हमें मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का संरक्षण प्राप्त है।
और मैं ये कहता हूं आज इस मंच से और बड़ी जिम्मेदारी से कहता हूं, ममता बनर्जी को हक नहीं है कि वो एक दिन भी अपनी कुर्सी पे बनी रहे, उनको इस्तीफा देना चाहिए। ममता बनर्जी, जिम्मेदारी लेने से आप इतना घबराती क्यों? आपके पास जानकारी होनी चाहिए कि जो ईडी अफसर थे, कानून के रक्षक, ये वहां की पुलिस को कॉल करते हैं कि मदद चाहिए। टीएमसी के गुंडों ने जानलेवा हमला कर दिया है। टीएमसी लीडर शाहजहां शेख, इनके यहां ईडी छापा मार रही थी। पहले तो कोई घर से निकला नहीं, उसके बाद ये जानलेवा हमला हो जाता है। आप सोचिए कितना चिंताजनक है। पुलिस ने ईडी के अफसरों से बात करने से मना कर दिया। तो मैं ये कहूंगा, शाहजहां शेख, मामला तो शाहजहां शेख का है, पर शह किसकी है? ये शेखी किसकी है कि मैं कानून से ऊपर हूं? ये तो अराजक ममता बनर्जी की ही है। और ममता बनर्जी, आपको ये गलतफहमी हो गई है कि जो कानून के रक्षक हैं, जो ईमानदार अफसर अपना कार्य करेंगे, उनको आपके गुंडे पीटेंगे। तो मैं आपको ये बता दूं इस मंच से, कानून का जब डंडा चलेगा तो ये जितने गुंडे हैं ना, इनको नानी याद आ जाएगी, इनको आप बचा नहीं पाएंगे। ये लड़ाई कानून के डंडे और ममता के गुंडों के बीच में है, और जीत हमेशा कानून की होती है, वर्दी की होती है। हमारे जो अफसर ईमानदारी से अपना कार्य कर रहे हैं उनकी होती है, और इस बार भी उन्हीं की जीत होगी। ये आश्वासन इसलिए देना भी बड़ा आवश्यक है। मैंने आपको एक उदाहरण दिया, मैं एक और उदाहरण देता हूं। ये जो मैं आपको तस्वीर दिखाऊंगा, ये न्यूज जब सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा था पश्चिम बंगाल के पंचायत चुनाव का, तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था? Democracy not working at panchayat level in Bengal.
और ये आज के लिए भी बिल्कुल प्रासंगिक है। लोकतंत्र पश्चिम बंगाल में खत्म हो गया है। जब संविधान और वर्दी का रसूख ना रहे, जब मुख्यमंत्री कानून के साथ ना खड़ा हो बल्कि गुंडों के साथ खड़ा हो जाए, तो यह कहना गलत नहीं होगा कि ममता बनर्जी के मन में आज केवल सत्ता का सुख भोगना है। और मैं जब बात करता हूं अफसरों की, ईमानदार अफसरों की, मैं एक बात और बता दूं, पश्चिम बंगाल की जनता भी आज कह रही है कि ममता बनर्जी ना हो गई, अराजकता की मूर्ति हो गई। न्याय की मूर्ति सुना होगा आपने, न्यायालय में होती है। आज ममता बनर्जी जो है अराजकता की मूर्ति हो गई। जनता को डराया जाता है। इससे पहले जब सीबीआई के अफसर पश्चिम बंगाल गए थे जांच करने, तो उनको बंद कर दिया गया था कमरे में पश्चिम बंगाल की पुलिस द्वारा। पहली बार ऐसा हुआ कि लोकतंत्र में वर्दी धरने पे बैठी थी ममता बनर्जी के साथ। और मैं इतना ही कहूंगा कि जब जनता की ही हत्या की जाए क्योंकि उन्होंने अपना लोकतांत्रिक जो अधिकार है उसका इस्तेमाल किया है और उनको टारगेट किया जाए कि आपने हमारे लिए वोट क्यों नहीं किया, ये बिल्कुल स्पष्ट कर देता है कि आज ममता बनर्जी जंगल राज का पर्याय है। और जैसा मैंने कहा, पुनः दोहराते हुए, ये जो लड़ाई है ये कानूनी डंडे और ममता बनर्जी के गुंडों के बीच में है और जीत कानून की होगी। एक और बहुत ही अहम बात आपके बीच में मैं रखता हूं, इसका एक और पहलू है। केंद्र में ईमानदार सरकार है, जांच एजेंसियां अपना कार्य कर रही हैं। जो भ्रष्टाचारी जनता का धन लूट के बैठे थे, जिनको लगता था हम कानून से ऊपर हैं, आप उनके कृत्य देखिए।
हमने प्रेस वार्ता कल और परसों करी और मुद्दा उठाया, ईडी के समन आए। अरविंद केजरीवाल ने ईडी से हुक्म किया, अपना समन वापस लो, मैं आदेश देता हूं। भ्रष्टाचारी नंबर 1 कट्टर बेईमान अरविंद केजरीवाल ईडी को आदेश देते हैं। अब जरा देखिए झारखंड में हेमंत सोरेन 7 समन गए, 7। हेमंत सोरेन ने कहा मेरा तो भ्रष्टाचारियों के साथ साथ है, आप 7 दो, 6 दो, 5 दो, मैं नहीं आ रहा हूं। ये क्या है? ये भी इंडी अलायंस घमंडिया गुट के एक घटक दल है। उसके बाद विचित्र बात है, ऐसा लगा कि भ्रष्टाचार का गोंद इन्हें जोड़े है। बिहार में तेजस्वी यादव को समन आया, उन्होंने भी कहा अनदेखी कर दी। और इन सबके ऊपर खेला होबे, मैं आई हूं तो मैं तो गुंडागर्दी करूंगी, ये कानून क्या होता है, संविधान क्या होता है। ममता बनर्जी, उन्होंने आज एक नया खेला होबे मॉडल दिया है। उन्होंने दिखाया कि मेरे पास, मेरे प्रदेश के अंदर अगर कोई ईडी का अफसर घुस भी जाएगा ना, तो मेरे गुंडे हैं, मैं उनको भेजूंगी। पुलिस को कहूंगी कि जो ईडी के अफसर हैं, जिनकी जान पर बनाई है, उनकी मदद ना करना, टीएमसी के गुंडों के साथ खड़े हो जाना। ये एक खेला होबे मॉडल भी आ गया है। और मैं एक बात और कहूंगा, बड़ी जिम्मेदारी से कहूंगा, देश की जनता, पश्चिम बंगाल की जनता बहुत समझदार है, वो सब देख रही है। हम ये बात बार बार उठाते हैं, पश्चिम बंगाल में अराजकता की पराकाष्ठा हो गई, गुंडागर्दी चरम सीमा पर है। आप सोचिए, जो इंडी अलायंस के घटक दल एक साथ आने की बात करते हैं, जब अति हो जाती है तो वो क्या कहते हैं, मैं पढ़ देता हूं। अधीर रंजन चौधरी, ये तो वरिष्ठ नेता हैं, पश्चिम बंगाल से आते हैं कांग्रेस पार्टी के। इन्होंने आज कहा है, सत्तारूढ़ पार्टी के गुंडों ने ईडी अधिकारियों पर जो हमले किए, इससे यह स्पष्ट होता है कि राज्य में कानून व्यवस्था का हाल बुरा होता जा रहा है। आज वे घायल हुए हैं, कल उनकी हत्या भी हो सकती है। इस बात पे ध्यान दीजिएगा। मुख्य मुद्दा मैंने आपके समक्ष में रखा, भारतीय जनता पार्टी में इतना दमखम है कि हम पश्चिम बंगाल की जनता की लड़ाई, ईमानदार अफसरों की लड़ाई पुरजोर तरीके से लड़ेंगे। लेकिन जब पराकाष्ठा हो जाए अराजकता की, तो घमंडिया के घटक दल क्या कह रहे हैं, ये अति आवश्यक है। ये अराजकता, ये गुंडागर्दी इस घिनौने रूप में सामने आई है कि कांग्रेस पार्टी के नेता जो लीडर हैं संसद में, वो स्वयं कह रहे हैं कि आज तो घायल हुए हैं, आगे तो हत्या भी हो सकती है, क्योंकि कानून व्यवस्था का हाल बुरा होता जा रहा है। ये साफ दर्शाता है ममता बनर्जी को कोई हक नहीं है कि एक दिन भी वो कुर्सी पर रहे, मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे, जनता से माफी मांगे और जो ईमानदार अफसर हैं जिन पे ये हमला हुआ उनसे माफी मांगनी चाहिए ममता बनर्जी को। और अगर वो ऐसा नहीं करती हैं, मैं समझता हूं कि जनता देख रही है, ऐसी चोट पड़ेगी लोकतंत्र में वोट की कि राजनीति भूल जाएंगी। बहुत बहुत धन्यवाद। कोई प्रश्न होंगे इस बिंदु पे? देखिए, मैंने आपके समक्ष तथ्य रखे और बिंदुवार तरीके से आपको बताया कि अभी हमारी क्या मांग है। मैं समझता हूं कि मुख्यमंत्री को सबसे पहले तो इस्तीफा दे देना चाहिए और ये उम्मीद भी करता हूं कि वो हर उस अफसर से जिस पे हमला हुआ है, जिसको गंभीर चोटें लगी हैं, उनसे माफी मांगेंगी। इतनी उम्मीद हम जरूर रखते हैं। धन्यवाद। देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा एक बात बिल्कुल स्पष्ट कही है, भारत भारतीयों के लिए। कोई अवैध घुसपैठिया जब हमारे भारत में रहता है तो पहली बात तो उसे भारत की भूमि से, भारत के हित से कोई लगाव नहीं है। दूसरी बात, वो भारतीय का हक मारता है। और तीसरी बात मैं कह दूं इसी संदर्भ में, जब बात होती है सीएए और एनआरसी की, तो ममता बनर्जी को भारतीय प्रिय नहीं है, लेकिन अगर कोई घुसपैठिया मुसलमान निकले, उनके लिए फ्यूचर वोट बैंक है, तो वो प्रिय है। और इसीलिए उन्होंने कहा था कि अगर लागू हुआ सीएए तो गृह युद्ध हो जाएगा। और मैं समझता हूं आज जो बात, जो तथ्य मैंने आपके सामने प्रस्तुत किए हैं, ये बात स्पष्ट हो जाती है कि कोई भी अवैध घुसपैठिया ना कभी भारत का सगा था, ना है और ना होगा, और वो देश के लिए खतरा है। देश में एक कानून है, वो कानून सब पर बराबर लागू होगा।
गौरव जी, जब एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की टीम पहुंची, आपने भी बताया कि उन्होंने पुलिस को कॉल किया, लेकिन कोई रिस्पांस वहां से नहीं आया। 100-200 लोगों की मॉब जो है अटैक कर देती है ऐसे अधिकारियों पर, तो आपको लगता है कि एक इंडिपेंडेंट एजेंसी जो ये हमला हुआ है इसकी जांच होनी चाहिए, क्योंकि स्टेट यूनिट भी एनआईए जांच की डिमांड कर रहा है?
देखिए, बिल्कुल वाजिब बात आपने कही कि जांच भी होनी चाहिए और वो जांच निष्पक्ष हो, ये भी हमें सुनिश्चित करना है। और जैसा भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश इकाई ने भी एक मांग उठाई है, वो मांग वाजिब है। तमाम दरवाजे खुले हुए हैं, लेकिन ममता बनर्जी को यह बात पता होनी चाहिए कि सच सामने आएगा और जो भी आरोपी है किसी को बख्शा नहीं जाएगा।
गौरव जी, सिर्फ जानलेवा हमला नहीं है, ईडी के तरफ से जो खबर आ रहा है कि उनके गाड़ी में जब हमला हुआ तो जो जांच से जुड़े हुए जो लैपटॉप थे, जो डॉक्यूमेंट थे, वो भी छीन लिया गया।
नहीं, देखिए, सबसे पहले तो किसी ईमानदार अफसर की जान से बढ़ के कुछ भी नहीं है, लेकिन आपने जो बात कही बहुत अच्छी एक बात आपने प्रस्तुत करी। ये ईडी के लैपटॉप छीने क्यों गए हैं? छीने इसलिए गए हैं कि जो साक्ष्य इकट्ठे हुए, जो विटनेसेस हैं, उनके स्टेटमेंट्स हैं, एविडेंस है, कहीं इससे ममता बनर्जी की जो भ्रष्टाचारी नीतियां हैं, जो उनके नेता घोटाले करते हैं, उसका सच ना उजागर हो जाए, तभी ऐसा होता है।
गौरव जी, स्टेट यूनिट ने सेंट्रल इंटरवेंशन के लिए अमित शाह जी को चिट्ठी लिखा है, तो सेंट्रल इंटरवेंशन के मामले में आप भी मांग करते हैं?
देखिए, मैंने अभी इसी प्रश्न का उत्तर दिया और कुछ कहना उचित नहीं है। ये एक ऐसी परिस्थिति है जो अभी भी लाइव है। तो आप सब जानते हैं केंद्र की सरकार बड़ी मजबूती से कोई भी अराजक तत्व हो उसको कुचलने का कार्य करती है कानूनी दायरे में रह के, और वही होगा।
सर, प्रदेश अध्यक्ष की मांग से आप इत्तेफाक रखते नहीं रखते कि उन्होंने जो मांग?
मैंने उत्तर दे दिया, धन्यवाद। और कोई प्रश्न है तो प्लीज बताइए।
सर, एक शरद पवार का एक बयान आया है सर, उस पर आपकी टिप्पणी लेना चाहेंगे।
उन्होंने कहा है कि हम जो है वो अंबेडकर और संविधान को मानने वाले हैं, वो उस आइडियोलॉजी वाले हैं। और उन्होंने कहा कि BJP जो है गाय, गौमूत्र और गोलवलकर की आइडियोलॉजी पे चलने वाली है और बाकी एजेंसीज वगैरह पे जो जिस तरीके से हमले का आरोप भी लगाया है।
देखिए, बहुत ही वरिष्ठ नेता हैं, लेकिन इतना जरूर कहूंगा, थोड़ा संविधान पढ़ें। संविधान में ही लिखा है जो गाय है उसको कैसे बचाना भी है और वो हमारे समाज के लिए हितकारी है। और ये बात जरूर कहूंगा कि अब तो लोकसभा के चुनाव आ ही गए हैं, जल्द ही पता चल जाएगा लोगों की आस्था श्री नरेंद्र मोदी जी में है और नरेंद्र मोदी जी की आस्था संविधान में है। संविधान को कुचलने का कार्य, तार तार करने का कार्य कोई करता है तो वो घमंडिया के जो घटक दल हैं वो करते हैं। और ये किसी से छुपा नहीं है। ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये भी इसी बात का उदाहरण है। धन्यवाद, thank you.
Hemant Soren ने सातवां सम्मन भी एस्केप किया, केजरीवाल ने तो अभी 3 ही सम्मन एस्केप किए, तो आप लोग इतना क्यों चिंतित हो रहे हैं कि केजरीवाल भाग रहे हैं?
नहीं, हम लोग तो समाज के रक्षक हैं, संविधान में विश्वास करते हैं, लेकिन ये हमारा मानना है कि मीडिया भी इससे चिंतित है। चिंतित इसलिए है कि चौथा स्तंभ आप हैं और अगर आपको इस बात की चिंता नहीं है तो ये चिंताजनक है। धन्यवाद।